हेलो एवरीवन, अभी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था comparison of Nirma university and IIIT Vadodara. तो उसमें मैंने IIIT Vadodara का 2018 और 19 का PLACEMENT रिकॉर्ड बताया था, क्योंकि मुझे IIIT Vadodara के होम पेज पर, जो PLACEMENT का होम पेज होता है जो मेरे सामने है, जहां पर PLACEMENT के पूरी जानकारी रहती है, कॉलेज के बारे में भी जानकारी रहती है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर 2018-2019 का ही डेटा अवेलेबल है। बट अभी IIIT Vadodara ने 2019-20 का भी यानी नया PLACEMENT रिकॉर्ड भी रिलीज कर दिया है और उसको उन लोगों ने यहाँ पे नहीं डाला है, उसको उन लोगों ने एक और नए पेज पे डाला है, तो मैं देख नहीं पाया था, ठीक है। तो अब इस वीडियो में मैं आपको IIIT Vadodara का नया PLACEMENT रिकॉर्ड बता रहा हूं, ठीक है। 100% PLACEMENT है, हाईएस्ट पैकेज 36 लाख है, 36 लाख है। एवरेज की बात करें तो 11 लाख है। नंबर ऑफ कंपनी विजिटेड 30 है और 8 international offers based at Japan, Germany and Malaysia, ठीक है। टॉप रिक्रूटर की बात करें तो अमेजॉन है, मैथवर्क है, एडोबी है, क्विकर है, सिग्मोइड है, आईसीआईसीआई बैंक है, इंटरनेशनल फर्म है। टॉप प्रोफाइल ऑफर की बात करें तो software engineer, product management, research, research and development, research engineering, associate, associate data science, associate consultant, analyst, business consultant. अगर और डिटेल में बात करें तो बीटेक इन सीएसई के लिए टोटल बैच स्ट्रेंथ 61 है, नंबर ऑफ एलिजिबल स्टूडेंट 58 थे, टोटल प्लेस स्टूडेंट 58 है, टोटल ऑफर रिसीव्ड 73 है, PLACEMENT परसेंटेज 100% है। 73 टोटल ऑफर का क्या मतलब हुआ? मतलब कुछ बच्चों को एक से ज्यादा ऑफर मिला है, एक से ज्यादा कंपनी में कुछ बच्चे प्लेस्ड हुए हैं। अगर बीटेक इन IT की बात करें तो 20 बच्चे थे टोटल, 16 बच्चे एलिजिबल थे, 16 का PLACEMENT हो गया, टोटल ऑफर मिला 24, मतलब इसमें से भी कुछ बच्चों को डबल PLACEMENT मिला है। उसी तरह से आप एमटेक का देख सकते हैं। नीचे एक और जानकारी दी गई है कि last year approx 25 student had received the pre placement offer from the respective companies. Pre placement offer का मतलब होता है बच्चे जिस कंपनी में इंटर्नशिप करने जाते हैं, इंटर्नशिप के बाद कंपनी उनको PLACEMENT का ऑफर देती है, उसको प्री PLACEMENT ऑफर कहते हैं, ठीक है। तो उस वीडियो में ये जानकारी मैंने नहीं दिया था। बाकी IIIT Vadodara के बारे में जो कुछ भी आपको बताया गया है सब इसके ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया है। Nirma university के बारे में जो बताया गया है उसका ऑफिशियल वेबसाइट से या बच्चों के रिव्यू देखकर बताया गया है। तो अब आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि दोनों में से कौन बेटर है, ठीक है। अगर PLACEMENT की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं, अगर इस साल का PLACEMENT कंपेयर कर रहे हैं आप तो IIIT Vadodara का PLACEMENT इंक्रीज हुआ है, अच्छा हो गया है। Nirma university का भी PLACEMENT अच्छा है और Nirma university की एक खास बात है कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है।
कॉलेज पुराना है, कॉलेज एक यूनिवर्सिटी है, उसका सब कुछ डेवलप्ड है, उसके मतलब एक कॉलेज में जितनी भी FACILITIES होती हैं एक एस्टेब्लिश कॉलेज में सब कुछ वहां पे है। जबकि IIIT Vadodara एक टेम्पोररी कैंपस में चलता है, इसका हॉस्टल 31 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। तो आप इस वीडियो को और पुराने वीडियो को, दोनों वीडियो को देखिए, पूरा देखिए और तब डिसाइड कीजिएगा कि किसमें जाना चाहिए। कभी भी आधा वीडियो देख के डिसाइड मत कीजिए, ठीक है, आधा वीडियो देख के डिसाइड मत कीजिए कि कौन अच्छा है। दोनों कॉलेज अच्छे हैं और दोनों कॉलेज की अपनी अलग इंपॉर्टेंस है। अगर आप IIIT Vadodara की बात करेंगे तो IIIT Vadodara में एक अच्छा कोडिंग कल्चर है, PLACEMENT भी अच्छा हो गया है, धीरे धीरे और अच्छा हो रहा है। और जबकि Nirma university की बात करेंगे तो इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, लैब्स अच्छे हैं, रोबोटिक्स का लैब है, PLACEMENT भी ठीक ठाक है, PLACEMENT भी अच्छा है। अब आपके ऊपर है, आप डिसाइड कीजिए कौन अच्छा है। तो इस वीडियो में इतना ही, बाय बाय।